हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की ब्रेकिंग न्यूज़ है, TALIBAN के आतंक से AFGANISTAN में त्राहिमाम। यानी TALIBAN ने AFGANISTAN में एकदम से त्राहिमाम मचा दिया है। अभी हाल ही में न्यूज़ आया है कि TALIBAN का जो, सॉरी, AFGANISTAN का जो दूसरा सबसे बड़ा शहर है, मतलब कांधार, कांधार पर किसने कब्जा कर लिया है? TALIBAN ने कब्जा कर लिया है। चलिए जानते हैं कि TALIBAN ने AFGANISTAN के किन किन शहरों पर या प्रोविंसेस पर कब्जा किया है और क्या स्थिति है अभी वर्तमान में TALIBAN की AFGANISTAN पर। TALIBAN के आतंक से AFGANISTAN में त्राहिमाम। TALIBAN ने लगातार महत्वपूर्ण सब जो AFGANISTAN के इलाके हैं उन पर कब्जा करता गया है। अब कंधार उनके कब्जे में आ गया है। इसके बाद अब उनका अगला टारगेट है क्या? राजधानी काबुल, जो कि सबसे बड़ा प्रोविंस है वहाँ का, AFGANISTAN का। इस न्यूज़ को TALIBAN के एक प्रवक्ता ने आधिकारिक तौर पर अपने ट्विटर अकाउंट पर जानकारी देकर पुष्टि की है कि कांधार पर उसने पूरी तरीके से कब्जा कर लिया है। चलिए अब जानते हैं कि TALIBAN ने जो AFGANISTAN पर यह जो कब्जा किया है उसके पीछे की कहानी। तो इसके पहले AFGANISTAN में एक शांति समझौता हुआ था जो कि मार्च दो हज़ार, सॉरी, 29 फरवरी 2020 में यूएसए और AFGANISTAN, मतलब कि AFGANISTAN में जो TALIBAN है उसके बीच समझौता हुआ AFGANISTAN के शांति के लिए, जिसमें कहा गया कि 14 महीने में जो यूएसए है वो अपनी सेना को वापस बुला लेगा, जो AFGANISTAN में जो यूएसए की सेना है उसको वो अपने वापस बुला लेगा। तो ये समझौते को अफगान, अफगान शांति समझौता के तहत भी जाना जाता है या फिर दोहा शांति समझौते के तहत भी जाना जाता है। दोहा जो कि कतर की राजधानी है। इस जो शांति समझौता है इसमें अमेरिका के विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने भाग लिया और उन अमेरिका के मुख्य वार्ताकार ज़लमय खलीलज़ाद ने भी मौजूद थे। और इसी के साथ साथ जो तालिबानी प्रतिनिधि का जो मंडल है उसकी अगुवाई किसने की? मुल्ला बरादर ने की थी। इस कार्यक्रम के साक्षी बने दुनिया के 30 देशों के प्रतिनिधियों को भी बुलाया गया साक्षी बनाने के लिए, और इसमें भारत भी शामिल है। जो AFGANISTAN पीस समझौता हुआ उसमें भारत भी शामिल था। चलिए अब जानते हैं कि वर्तमान में AFGANISTAN की क्या स्थिति है। अमेरिकी सेना के वापसी के बाद जो TALIBAN है उसने अपनी पूरी ताकत के साथ जो AFGANISTAN में सत्ता काबिज, काबिज करने की कोशिश की है। इसी के तहत उसने टू बाई थ्री जो जगह है AFGANISTAN की उस पर कब्जा कर लिया है। और कंधार के फतेह के बाद, फतेह से पहले उसने क्या, जो दो प्रांतीय राजधानी कौन कौन सी, गजनी और हेरात पर भी कब्जा कर लिया है। इसी तरह आतंकवादी संगठन TALIBAN ने 12 प्रांतीय राजधानियों पर कब्जा कर लिया है। यानी कि AFGANISTAN में 34 प्रांतीय प्रोविंस थे, उसमें से 12 प्रांतीय प्रोविंसों पर उसने पूरी तरीके से कब्जा कर लिया है। अब उसका जो टारगेट है वह क्या है? राजधानी काबुल। तो चलिए जानते हैं जो गजनी और हैरान जो प्रांत है वो कहाँ पर सिचुएटेड है, मैप में देखते हैं। तो यह जो है AFGANISTAN का मैप है। इस मैप में हम देख सकते हैं कि जो ये गजनी है, ठीक है, गजनी पर भी किसने कब्जा कर लिया है, TALIBAN ने, और हेरात पर भी गजनी TALIBAN ने कब्जा कर लिया है। कांधार पर अभी हाल ही में कब्जा किया है, जो कि सेकेंड नंबर का बिगेस्ट सिटी है कहाँ का, AFGANISTAN का। अब जो ये गजनी है, गजनी से जो काबुल है, जो कैपिटल है, जो AFGANISTAN का मेन कैपिटल, वहाँ से कितना मुश्किल से यहाँ से जो ट्रूप्स है इनकी, जो AFGANISTAN के जो मिलिटेंट्स है वो कित कहाँ तक पहुँच गए हैं, एक सौ तीस किलोमीटर दूरी है काबुल से, यानी कि अब जल्द ही काबुल पर कब्जा किया जा सकता है TALIBAN के द्वारा। तो अब देखते हैं कि जो वर्तमान स्थिति और जो यानी अमेरिका की जो अमेरिका वहाँ से चला गया उसके बाद क्या स्थिति है AFGANISTAN में और उसके पहले क्या स्थिति थी। यहाँ पर हम आप, आपको दो मैपों के जरिए दिखाते हैं। जो ये कि वर्तमान 8 अगस्त 2021 का मैप है और ये 2017 का मैप है। इस मैप में आप देख सकते हैं कि ये AFGANISTAN का मैप है और इसमें जो ये TALIBAN कंट्रोल एरिया है कहाँ कहाँ पर, एक दो बहुत कम है TALIBAN कंट्रोल एरिया यहाँ पर। और जो गवर्नमेंट कंट्रोल एरिया है पूरा बहुत मोस्ट ऑफली जो, जो AFGANISTAN की गवर्नमेंट है उसका कंट्रोल था 2017 के आसपास। और अभी जो अब अमेरिका की सेना वापस जा रही है तो अब देखिए, अब जो जिस तरीके से TALIBAN ने जो त्राहिमाम मचा दिया है AFGANISTAN पर, उसको देखिए। AFGANISTAN पर जो TALIBAN का कंट्रोल है, कंट्रोल एरिया मतलब कि ये देखिए हेरात हो गया, यहाँ पे सरे पॉल हो गया, कुन कुंडूज हो गया, और यहाँ पर फरक्काबाद है, क्या है फर, फरांज है, वहाँ पर भी कब्जा कर लिया है, और कांधार पर भी कब्जा कर लिया है, लश्कर घान पर भी कब्जा, कब्जा कर लिया है। और यहाँ पर जो हम बता रहे थे मतलब गजनी, गजनी पर भी कब्जा कर लिया, जो काबुल से 130 किलोमीटर या थोड़ा ही दूरी पर है। तो इस तरीके से देखिए AFGANISTAN का किस तरीके से TALIBAN पर पूर्णतः कब्जा होता जा रहा है। अगर जिस तरह से अगर सेना जो अमेरिका की सेना वापस चली जाएगी उसके बाद AFGANISTAN पूरी तरीके से, ऐसी आशंका है कि AFGANISTAN में पूरी तरीके से TALIBAN अपना कब्जा कर भी लेगी। अगर हम भारत की स्थिति के बारे में बात करें AFGANISTAN में, तो भारत अपनी सेना नहीं भेजना चाहेगा AFGANISTAN में, क्योंकि यहाँ पर TALIBAN और जो गवर्नमेंट है उनके बीच बहुत ज़ोरदार का वार चल रहा है, और इसलिए भारत नहीं चाहता है कि वो किसी भी अगर किसी भी तरीके से अगर वो अपनी सेना भेजती है, कहीं इन फ्यूचर TALIBAN का कब्जा हो जाता है तो TALIBAN भारत पर अटैक ना कर सके, TALIBAN भारत के खिलाफ ना जाए। इसलिए भारत ने TALIBAN के साथ भी एक वार्ता की थी और जो अफगान गवर्नमेंट है उसके साथ भी वार्ता कर रही है। भारत बीच का रास्ते पर चल रही है, मध्यम मार्ग के रास्ते पर चल रही है। इन फ्यूचर अगर TALIBAN का कब्जा होता है तब भी भारत सेफ रहे, और अगर AFGANISTAN का है तो AFGANISTAN की जो गवर्नमेंट का कब्जा रहेगा, AFGANISTAN की जो गवर्नमेंट बनी रहेगी तो उसके साथ भी भारत के रिश्ते अच्छे से बने रहें। इस तरीके से भारत एक सेफ प्लेस, सेफ गेम खेल रहा है, जिससे भारत को दोनों तरफ से विन विन सिचुएशन में रह सके। तो ये तो थी अफगान में जो भारत की स्थिति और जो TALIBAN के द्वारा जो बड़ी बड़ी सिटियों पर कब्जा किया जा रहा है इसके बारे में न्यूज़। इसी तरीके की और भी न्यूज़ के लिए आप बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पर, और जाते जाते इस वीडियो को लाइक ठोकिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और इससे वीडियो को बहुत सारा शेयर करिए अपने दोस्तों के बीच। Thank you guys for listening.